Q1. किस कलाकार को भाल का पिकासो कहा जाता है ? हुशेन जी को कहा जाता है, आप्षन दी, बी डरायट एन्शोर हुशेन जी का जन 1921 को सोलापूर में उए था यम्लिट्ट्टु डो अजार यारेस भी को लंदन में हुई थी नेश्ट कुर्श्यन लिंग राजमंदी कहां है तो लिंग राजमंदी भुनस्वर में इस्तित था से जा राइट अप्रम फेलिए को सब्सक्रावान सब्सक्राइब कि भुशंद प elite. हुशंद के पहले भाज का पिकास किसे कहा जाता था उसेन के पहले भार का पिकासो यामनी राय को का जाता था See the right answer यामनी राय का जन 1887 सिवी में इमरित 1922 सिवी कोई थी Next question इस्पेन की किस गुफा में अंगलियों से बनाई गई रेखाए हैं तो इस्पेन की अल्टा मीरा गुफा में अंगलियों से बनाई गई रेखाएं हैं Next question भूमरंग क्या है? एक अस्त्र है This is the right answer Next question Rich manu क्या है? मुखोटा पनि मनूस This is the right answer Next question Turner किस गुफाद की कलाकार है? Turner या थार्टवाद की कलाकार है B is the right answer Next question कौन सा या थार्टवाद है चित्रकार? चित्रकार के साथ साथ बेंग चित्रकार भी था तो दोमी चित्रकार के साथ साथ बेंग चित्रकार भी थे B is the right answer नेक्स पुस्ट्चन नेशनल इनिस्ट्टूट आप डिजाइन कहां है आमदाबाद में इस राइट अन्सवर नेक्स पुस्ट्चन दथिंकर नामग मुर्थी किसकी है नेक्स पुस्ट्चन नेक्स पुस्ट्चन बंदक किस में परिट किया जाता है बाटिक में परिट किया जाता है द्राइट अन्सवर नेक्स पुस्ट्चन प्रेम आट्या इसकी रचीटा है रस्खांज की रचीटा है दी द्राइट अन्सवर नेक्स पुस्ट्चन खासडा क्या है खासडा इसकेच छे यह दराइट अन्सवर नेक्स पुस्ट्चन इंटेग्रियों क्या है चापा कला है यह दराइट अन्सवर नेक्स पुस्ट्चन जहागीर नामा की पहली प्रति जहागीर के सिंहासन गराण करने के कितने वर्ष बात बन कर तयार हुई 14 में वर्ष बन कर तयार हुई इस दराइट अन्सवर नेक्स पुस्ट्चन सजनु नामक चितकार नकिस पुस्टक पर अधारी 21 चित्रों की चित्रावली राजा इस्वरी सेन को भेट में दे दी थी तो हमीर हट नामक पुस्टत इस दराइट अन्सवर नेक्स पुस्ट्चन कंपनी सहली का सबसे स्रेट शित्रकार कौन था शिवकराम जी थे बीज़ राइट अन्सवर नारी और मैना का चित्र कहां चित्री थे तो गोलकुंडा में चित्री थे इस राइट अन्सवर नेक्स पुस्ट्चन असोग ने कौन सी गूफा आज इंपो को दान में नहीं दी गोपिका गूफा इस राइट अन्सवर निकोलस रोरिक को क्या कहा जाता है निकोलस रोरिक को रंगो का जादगर कहा जाता है